हेलो एवरीवन, मैं नीरज शर्मा आप सभी का Job Junction में स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं भेल में आई हुई वैकेंसी के बारे में कि आखिर इसमें कौन से पोस्ट आए हुए हैं, किस तरीके से आप यहां पर सेलेक्ट हो सकते हैं और अपना career एक लेवल ऊपर लेके जा सकते हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी हम ऐसे वीडियोस लेकर आए तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए देखते हैं कि किस तरीके से आप भेल में अपना career बना सकते हैं। तो जैसा कि स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, भेल का मतलब है Bharat Heavy Electricals Limited, झांसी में ये पोस्ट आया हुआ है। और जो पोस्ट आए हुए हैं अगर आप देखेंगे तो टेक्नीशियन या ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप यहाँ पर वर्क है। और इसको हम लोग देखते हुए चलते हैं कि क्या-क्या इसमें रखा गया है, क्या इसमें क्वालिफिकेशन है और क्या चीज़ है। जैसे सबसे पहला जो है आपका ग्रेजुएट ट्रेनिस, और इसके लिए जो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ये अलग-अलग ब्रांच है, चार अलग-अलग ब्रांच है, electrical, mechanical, electronics and civil, जिसके लिए क्वालिफिकेशन होना चाहिए बी या बी टेक। और ये जो ब्रांच है ये इसी ब्रांच से आपको किया होना जरूरी है। इसके साथ साथ आपका जो एज है वो 18 इयर्स होना चाहिए मिनिमम, मैक्सिमम 27 इयर्स, लेकिन जो कैटेगरी वाइज कैंडिडेट है उनके लिए इसमें एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है। इसके साथ साथ एक और क्राइटेरिया आपको पास होना जरूरी है और वो है आपके हाई स्कूल के मार्क्स। अगर आप जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट हैं या फिर आप ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट हैं तो आपका जो high school it means 10th में जो मार्क्स होना चाहिए 60% होना चाहिए। और अगर आप एससी या एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपका जो परसेंट है 55% होना चाहिए। इसके साथ साथ अगर हम आगे चलें तो टेक्निकल अप्रेंटिस वर्क जो है टेक्नीशियन के लिए है जो है वो भी इसमें जो चार टाइप के यहाँ पर ब्रांच है और इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है तो आपका डिप्लोमा होना चाहिए और डिप्लोमा जो है आपका 3 साल या 2 साल का अगर आपने किया हुआ है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप एज देखेंगे तो 18 इयर्स मिनिमम रखा गया और मैक्सिमम 27 इयर्स रखा गया है और इसमें भी आपको एज रिलैक्सेशन दिया गया है। जैसा कि आपका ग्रेजुएट अप्रेंटिस वर्क में यानी ग्रेजुएट ट्रेनीज में आप, आ, रखा गया था हाई स्कूल के लिए क्राइटेरिया, सेम टू सेम यहाँ पर भी रखा गया है। It means आपका 60% एंड 55% लेकर आना कंपलसरी है। अब बात करते हैं कि आप किस तरीके से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो, अप्लाई करने का तरीका जो है बहुत ही सिंपल सा है, 4 स्टेज है। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहला स्टेज ये है कि आपको अप्रेंटिसशिप जो साइट है वहां पर जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना है, then उसी साइट में जाकर एप्ली-, एप्लीकेशन आपको सबमिट करना है और फिर फाइनली आपको एक कोड मिलेगा, उस कोड को आपको रखना है अपने पास, it means उसे बहुत संभाल के रखिएगा उस कोड को। और फिर इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आइए भेल के, और ऑफिशियल वेबसाइट पर आकर आपको अप्लाई करना है।
फिर चौथा जो स्टेप होगा वो चौथा स्टेप होगा आपका सिलेक्शन का स्टेप। इसमें एक लिखित परीक्षा होगी, इसका मतलब आपका एक एग्जाम होगा और एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। इसके बाद एक मेरिट लिस्ट निकलेगा और मेरिट लिस्ट के अकॉर्डिंग आपका सिलेक्शन यहाँ पर कर दिया जाएगा। जैसे ही आप यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएंगे तो आपकी पोस्टिंग यहीं पर होगी, यानी झांसी में ही होगी, और आपका जो पूरा ट्रेनिंग पीरियड है वो यहीं पर ही होगा। तो आपके पास बहुत ही बढ़िया मौका है अपने career को एक लेवल ऊपर लेकर जाने का। तो बिल्कुल देखिए इसे और इसे अप्लाई जरूर कीजिए और ध्यान दीजिएगा लास्ट डेट है इसका 12 नवंबर 2022। और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस को पाने के लिए साथ ही साथ हमारे चैनल को फॉलो भी करते रहिए। Thank you.